श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। देखिए, जैसा हम सभी जानते हैं कि अभी होलाष्टक के दिन चल रहे हैं। होलाष्टक के में कभी भी कोई भी शुभ कार्य नहीं होता है। होलाष्टक हमारे ग्रहों पर बहुत ही अशुभ प्रभाव डालते हैं। हमारे कोई भी मांगलिक कार्य हम होलाष्टक के दिनों में नहीं कर सकते। कोई भी ग्रह आपके जीवन में, चाहे मंगल खराब हो, शनि खराब हो, बुध ग्रह खराब हो, या कोई भी ग्रह खराब चल रहा हो, खराब अवस्था में हो, तो उसे और खराब होने से आप बचा सकते हैं, साथ ही साथ उन्हें प्रबल कर सकते हैं। तो ये उपाय आज का उसी लिए है। मात्र एक हरी इलायची का ये उपाय है। बहुत ध्यान से इस उपाय को समझना। ये उपाय होलाष्टक के बुधवार के दिन करना है, जो कि कल है, और कल फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि भी है। तो दशमी तिथि और बुधवार का संयोग बहुत ही शुभ और दुर्लभ होता है। ध्यान रखना, कल प्रीति योग भी है, आयुष्मान योग भी है। अगर आप चाहते हैं कि बुध ग्रह, जो कि बुद्धि ज्ञान विवेक प्रदायक देव हैं, वो अगर मजबूत रहे तो हमारे जीवन में बहुत ही सुख आता है। हमारे बच्चे पढ़ते हैं, हमारे घर का जो व्यापार है वो ढंग से चलता है, क्योंकि ये सब बुध ग्रह से संबंधित होते हैं। और बुध ग्रह को हरा रंग बहुत प्रिय है, और हरा रंग में आता है इलायची, जो कि हमारे गणेश जी को भी प्रिय है। तो ये उपाय आपको गणेश जी के निमित्त, गणेश जी को प्रसन्न करने के लिए करना है। बहुत आसान सा उपाय है, बिल्कुल ध्यान से समझने की कोशिश करना। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और भगवान शिव को अगर आप सच्चे दिल से चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखिए, उपाय बहुत आसान सा है। सुबह से लेकर के शाम तक, सूर्यास्त के पहले पहले इस उपाय को करना है। एक स्टील का पात्र लेना, उसके अंदर दो चम्मच कच्चा दूध मिलाना, बाकी पूरा शुद्ध जल मिलाना, ठीक है। और एक हरी इलायची लेकर के आपको कहाँ पर जाना है, आपको जाना है आंकड़े के पेड़ के वहाँ पर, सफ़ेद आंकड़े के पेड़ के वहाँ पर आपको जाना है। बहुत ध्यान से इस उपाय को समझना। आज के दिन आंकड़े के पेड़ को साक्षात आपको छूना है, क्योंकि वो गणेश जी का रूप है, रूप है जो हमारे जीवन में बुद्धि ज्ञान प्रदायक देव हैं। तो आप क्या करेंगे, ये जो एक लोटा जल है जिसके अंदर कच्चा दूध मिलाया है, आप क्या करना, सीधे हाथ में हरी इलायची रखना, ओम गण गणपते नमः, ओम गण गणपते नमः, ओम गण गणपते नमः या श्री गणेशाय नमः का मंत्र का जाप करना 108 बार। और उसके बाद ये जो हरी इलायची है ये जल के पात्र के अंदर डाल देना। अब आप क्या करेंगे, इस जल के पात्र से आपको जल अर्पित करना है आंकड़े की जड़ में। आंकड़े की जड़ में जब अर्पित करेंगे तो श्री गणेशाय नमः का भी जाप कर सकते हैं, ओम गण गणपते नमः का भी जाप कर सकते हैं। ग्यारह बार मंत्र का जाप करते हुए आप पूरा जल अर्पित कर देना। अर्पित करने के बाद देखो, अर्पित करने के बाद आपको आंकड़े के पेड़ को छूना है। कैसे छुएंगे? दोनों हाथ से छूना है, दोनों हाथ को स्पर्श करना है आंकड़े के पेड़ को। आ, और आप कामना करेंगे कि बुद्धि ज्ञान विवेक की प्राप्ति हो जीवन में। ऐसे शुभ विचारों के साथ आपको कामना करना है और बुध ग्रह प्रबल हो, बुध ग्रह से जुड़ी जितनी भी संबंधित परेशानियां हैं वो सब दूर हो, ऐसी आपको गणेश जी से प्रार्थना करना है। होलाष्टक का कुछ भी अशुभ प्रभाव मेरे जीवन में, मेरे परिवार पर बुध ग्रह से जुड़ा कोई भी अशुभ प्रभाव ना पड़े, ऐसी कामना करते हुए आपको स्पर्श करना है और आपकी मनोकामना बोलनी है। बस इतना सा उपाय करना है इस बुधवार के होलाष्टक पर।
अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।